ये पूरी तरीके से ये राहुली की जो यात्रा है प्रयाग राज की ये अपने खुद की अपने उनकी मातर भूमी दर्ती है पुरवजों की दर्ती है यहां आ रहे हैं और यहां सिविल जो हमारी सोसाइटी है उस पूरी तरीके से उन्होंने ये कारिकरम अवजित किया है औ और उसमें राहुली एक मुख्य बक्ता के रूप में या समीदान के सर्च्छ के रूप में लड़ने वाले भूमिका में रहेंगे और मैं समस्ताओं कि उसमें सम्मिल हो रहे हैं और वो पूरी तरीके से समाज के अंदर काम करने वाले लोग, समाज के अंदर जो स्रीज सूसाइटी के लोग हैं जो काम करने वारे लोग हैं उसमें सामिल हो रहे हैं और मैं सुनाओं कि जो समयदान ये सरकार के द्वारा चुनाओं के समय से और आज तक जो समयदान को पूरी तरिके से रोधा जा रहा है समयदान को पूरी तरिके से असमयदानी काम किये जा रहे हैं उसको ये रहुलिये ने जिस तरिके से जवाब दिया है यह कुछ तरीके के ही कारिकरमा उच्छत होता है। समिदान हम बदलेंगे। तो निश्चत लगा रहुली को कि यह क्या होने जा रहा है। तो रहुली ने उसको फिर मजबूती से उठाया, बीड़ा उठाया और जन समर्थन मिला, जनता का साथ मिला। तो वो आगे और मजबूती से चीजे मजबूती के साथ खड़ी रहें। लोगों के यह कभी ने मैसुश उप्यवल चुनाओं में हमने समिदान की बात किया और आगे हम पीछे हम उस पे चुप हैं। तो यह निश्चित तोर से समिदान के रक्षा की बात, सरक्षण की बात वो लगातार हमारे नेतार राउली बोल रहे हैं। उसी के तहतार यह कर में हा रहे हैं।